सभी का बहुत समय बाद एक fantasy preview में मुकाबला इंडिया बनाम श्री लंका एंड यह प्रिव्यू होगा जील फोकस्ट इस प्रिव्यू में हम बात करेंगे कि किस टाइब के जील रोटेशन आप कर सकते हो इस गेम में क्या है मेरे गट फील्स बेस्ट ऑन टॉस की प्लेयर सकते और छोड़ सकते हो और मेभी कुछ इंट्रेस्टिंग डेटा एंड स्टैट्स भी तो प्रिव्यू के एंड तक बने रही है रिवेंबर तो हिट दे लाइक बाटन एंड टेलिग्राम के साथ हमारे साथ जुरूर जुड़ेगा लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन म अब चलते हैं आज के पिच ग्राउंड डाइमेंशन की तरफ एंड चलेंगे टीम की तरफ तो यहां पर देख सकते हैं पिच की फोटो यह काफी फ्लाट ट्रैक है जो हमें देखने को मिलता है यूजियल एडवांग की डे और बहुत सारे रन्स हमें देखने को मिलने चाह करेंगे आगे यह ग्राउंड डाइमेंशन एक साइड है सिर्फ 60 मीटर तो बहुत कोशिश होगी इस बाउंडरी को टारगेट करने की 66 मीटर ऑन साइड और स्ट्रेट जो एक साइड है वह फिफ्टी फॉर फिफ्टी सिस मीटर तो बहुत ही अनलाइकली होगा कि स्पिन ब अब चलते हैं हमारे आज की बेस्टीम की तरफ फिर चलेंगे जीएल टीम की तरफ एंड डिसकस करेंगी क्या चीज़े आपको करनी है उस मुकाबले में सक्सीट करने के लिए और क्या टागेट आपको रखने तो सब कुछ के पहले इंशॉर कि आप ये फ्री कॉंटेस्ट जॉइन कर लें और माइमास्ट 11 वन लाइक का फ्री कॉंटेस्ट है और ट्वेंटी थाउजन का फिर्स प्राइस है तो जैसे आप शाइन आप कर लोगे विद लिंक इन दिस्क्रिप्शन आपको मिल जाएगा बोनस कैश्ट और वो बोनस कैश्ट को आप यूज कर सकते हो ग्रांड लीग में टीम्स बनाने के लिए एंट कॉंटेस्ट यहां पर जॉइन करने के लिए अप टू थर्टी टीम्स आप बना सकते हो तो वाइल जो बड़ी जील है वो सब के लिए टेम्टिंग होती है और इसलिए एक छोटी रकम नहीं है जो कॉंपेटिशन कहीं कम है इन कंपारिजन टू अधर अप्स तो बिलकुल ऐसे आप और ऐसे कम कॉंपेटिशन वाले आस पे बिलकुल आप अपना लग ट्राइक कीजिएगा अन मल्टिपल टीम्स बनाइएगा अब चलते हमारे पहली ज के पहले याद रखी कि विजन 11 पर भी वन लाग का फ्री कॉंटेस है यहां पर स्पोर्ट ज्यादा है तो अच्छा कासा मौका है तो विजन 11 माइमास्ट 11 दोनों के लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में माइमास्ट 11 पर हमारे रेफ़र कोड़ है fcp और विजन 11 पर विरेंगे तो यह मेरी पहली टीम इस मुकाबले के लिए अब यहां पर आप देख सकते हो पहले हम स्टार्ट करेंगे कीपिंग से तो यह सबसे बेसिक टीम जो आपको देखेगी मोस्टली सबके स्मॉल लीग कॉंपेटिशन में भी पर एक बात याद रखेगा तब क्या होता है जो हमारी ड्रीम टीम है उसमें दो तीम ही होते हैं और बेस टीम जिससे वो ड्रीम टीम बनके बाहर आती है तो पहले यह टीम डिसकस करेंगे और फिर समझेंगे कि क्या सिन में विराट रोहित और शुपमान गिल तीनों इंपोर्टन है अब रोहित रोहित पे वाइल इनका फॉर्म आप देख सकते हो हर गेम में यह ड्रीम टीम में रहें एक सब्सक्राइब इनके लिए एक क्या इंट्रेस्टिंग पॉइंट है यह आउट हुए दुश्मनता चम में बट ओडियाइज में एक भी वार नहीं आउट हुए है चमीरा को फॉर्टीट और फॉर्टीफोर एंड नौट इविन वन डिस्मिसल वाइल इनका जो वेन्यू रिकॉर्ड है वांखिडे पे वो भी काफी इंट्रेस्टिंग है तीन ओडियाइज में बीस रन कभी क्र रिकॉर्ड इनके सामने अच्छा है पर्ट फॉर्म जो है वो सिर्फ और सिर्फ रोहिट के साथ है ना चमीरा के साथ है वाइल मदुशंगा के साथ है हमें पता है कि यह बात का ध्यान रखेगा आप बनाते हैं हमारी आगे की तो अभी के लिए बेस टीम में उन्हें लेके में ऑविसली रविंद्र जडेरा को छोड़ के कोई मतलब नहीं एविन अगेंस टीम जो स्पिन अच्छा खेलती हैं उनके सामने भी विकेट्स लेकर गए हैं और बोलिंग सेक्शन में मैं गया हूं विट ओल फॉर इंडियन बोलर्स दिल्शान मदुशंक का क्यों यह अब समझते हैं कि क्या चांसेज आप ले सकते हो हर टीम में तो पहले हम स्टार्ट करेंगे कीपिंग सेक्शन से अब यहां पे कुसल मेंडिस और लोकेश राहूल कुसल मेंडिस को छोड़ने का कॉन्फिदेंस मुझे काफी है स्पैशली जब वो चेस कर रहे हैं अब करेंगे तब उन पर प्रेशर होगा तो चेस दस्कोर एंड तो चेस दस्कोर इन फ्रंट ऑबुम्रा शमी सिराज यह चालेंज बिल्कुल भी आसान नहीं होगा तो मेरे हिसाब से अगर श्री लंका पहले बोलिंग करती है तो आपको वहां पे एक मौका मिल जाता है तो टे तो यह एक रिसक पॉइंट है जिसको आप ले सकते हो अब यहां पर ये स्लॉट में कॉन आसकते है यहां तो आसकते है रजीता यह तो आ सकते है चमीरा ठीक है तो यह आपका पहला रिसक पॉइंट यह आप ले सकते हो in place of kusamandis तो यह हुई बात of the शिलंकिन प्ल्यर दिल जो एक प्लियर श्रिलंका का होगा मेरा डेफिनिटली होगा दिल्शान मदुशंका इन बोट सेनारियो अब बात करें इंडियन बोलर्स की आप उन्हें क्या सेनारियो में छोड़ सकते हो सिराज को जो फॉर्म रहा है थोड़ा सा अपन डाउन रहा है कुछ खास कंसिस्टें नहीं रही है तो में भी बोलिंग फॉर्स्ट में आप उन पर चांस ले सकते हैं हमने देखा इन दे गेम वर्सिस न्यूजिलेंड डेच में आके डाला शमी और बुम्राने में जॉर्टी ओवर्स तो वहां पर में भी एक चांस बन सकता है बड़ हमें पता है कि श्री लंक तो बात करते हैं दोनों इंडियन स्पिनर्स की रविंद्र जडेजा हमें पता है कि जब वह पहले डालते हैं तो थोड़ा सा डिफेंसिवली बोलिंग करते हैं वह केस में ऐसा हो सकता है कि इंडिया उन्हें खेल के निकाले ज्यादा विकेट्स नहीं दे तो रविंद्र जडेजा पर आप कभी रिस्क लोगें जब वह पहले बोलिंग करते हैं कुल्दी प्यादफ थोड़े ज्यादा अग्रेसिव बोलर है तो चांसे ज्यादा करते हैं यह नहीं कहोगा कि फॉर्स बोलिंग में भी यह सेफ रिस्क बनते हैं बट क्यूंकि ओवर्स फिर बीच म सकते हैं फॉर्स बोलिंग वाइल जडेजा को में भी आप 40% टीम में चोड़ सकते हैं कि थोड़े और डिफेंसिव बोलर है बात करें बुम्रा की तो मैं कोई भी सिनारियो में नहीं चोड़ूँगा मुझ में हिम्मत होगी कि अगर मैं 20 टीम मना रहा हूं तो दो टीम से ज्यादा में मैं ना बुम्रा को छोड़ूँगा ना शमी को इस दोनों का फॉर्म काफी अच्छा है बाकी सिराज की बात की जाए तो में भी 12-14 टीम में मेरे लिए प्रेजेंट रहेंगे बाकी टीम में उन पर रिस्क लिया जा सकता है इरिस्पेक्ट और बोलिंग फॉर जग रहें कि इंडिया के लिए एक अच्छी विन होनी चाहिए तो यह हुए इंडियन बोलर्स और आप क्या सेनारियों पर चांस ले सकते हो अब आते हैं रोहिट शर्मा पर रोहिट शर्मा कि हमने वेन्यू रिकॉर्ड की बात की मैच अप्स आप बेस टीम में चांस नही किस प्लेवर को रिप्लेस करऊंगा इस शरी लंका बोल सब्सक्राइब सही और कि यहां पे एक अच्छी पिक बन सकते हैं हैंस मुझे उन पर थोड़ा सा बिलीव आ रहा है स्पेशली इस बोलिंग सेकेंड की थोड़ा परिशान कर सकते हैं हमने देखा विराट अलसो कि कभी-कभी के सामने जल्दी विकेट दे सकते हैं तो यह हुई रोहिद की बात अब चलते हैं आगे पिराट एंड शुब्मन गिल की तरफ शुब्मन गिल का फॉर्म ओविसली यहां पर थोड़ा अप एंड डाउन रहा है बट ऑविसली जिस टैप के प्लेयर हैं जो स्टेबली केलते हैं अगर कुछ खास मुवमेंट तो आपके फैंटेसी टीम को अकेले डिस्ट्रॉय करने की शमता ही रखते हैं एक और बात कि और लियुकीbor गिल की बीच में एग्रेसर रित तो ज्यादा रिस्क हों वह लेते हैं जिसका यह मतलब है कि या तो फो ड्रिंवी सी बन जाएंगे या तो recycled में भी नहीं आएँंग सोब होगे किनकी उनका जो रिस्क मीटर है वो कम है तो जब वो प्लेयर रिस्क कम ले रहा है तो उसकी फैंटेसी वाल्यू आटमेटिकली बढ़ जाती है और सेम गोज फो विराट को ली ओविसली विराट के तो ऐसे कुछ जैसे मैंने का जड़े जागर पहले बोलिंग करते हैं तो मैं भी उन पर रिस्क लिया जाए तो यह सब चीजों को मैं कमबाइन करके इन बैटर्स पर रिस्क लूँगा तो यह हुए रोहित विराट एंड शुपमान की बात लास्ट प्लेयर जो यहां पर इंपॉर्टन है व फिर उनकी बैटिंग की चांसे भी ज्यादा लाइकली हो जाती है और फिर क्यूंकि ऐसा नहीं कि कोई लिमिटेड चेज है तो बीस रण मनाया है और चेज खतम हो गया तो अब अनलिमिटेड पोटेंचल है प्लस कीपिंग पॉइंट भी उनसे आ सकते हैं तो लोकेश आराम से खेल के कुछ रंज आपको बना के दे सकते हैं अभी के लिए आप्रोच विद लोकेश राहूल अभी के लिए ओविसली इस टीम में रहेंगे सदीरा समर विक्रमा एक डीसेंट पिक है पहले बैटिंग में उन्हें बिल्कुल ट्राइ करूंगा अब चलते हैं चारित असलंका को एक ग्रांट काफी पसंद आ सकता है इन्ये स्कौर कहलना काफी पसंद है और इस पे अच्छा केलते हैं जो इंडिया का की चाइलंगा होगा है इन विडलो को अगें स्री लंका तो चारे तसलंगा को मैं कहूंगा अगर बीच टीम्स बना रहे हो एटलीस आप साथ आट टीम्स में उन्हें बिल्कुल ट्राइ कर सकते हो श्रेय साहियर इनकी वीक्नेस और शॉट बॉल आइड दोंट इंक हमको बताने की जरूवत है और हमें पतता है कि चमीरा के पास हाई पेस है वहाँ पर उन्हें शॉट बॉल के साथ ट्राबिल करने को सेम फो कासुन रजीता बट यहां पर याद रखी क्यूंकि स्क्वेर बाउंटरी शॉट है वो सकते है कि वो शॉट बॉल को अगर पूल उनकी एज भी लगे तो वो शिक्स के लिए चली जाए और दस नॉ टीम में दोनों को रखूंगा नॉट नेसेरली तुगेदर मेभी अलग से मेभी दो एकाट टीम में साथ में तो श्रेय सहीर वो शॉट बॉल वाला वीकनेस सबको पता है बट आम शॉर कि वह वही बात पर वह कर रहे हैं सूरु कुमार यादव ओविसली फॉर्स इतनी लोग आती है मेभी तीन से चार टीम से ज्यादा से इन्हें मौका ना मिले अगर यह एक इंपक्फुल पारी भी खेल जाए उनका मौका ही उतना खास नहीं है तुमेक फैंटेसी इंपक्त तो सूरु कुमार यादव इफ बैटिंग फॉर्स तैन इन मोर टीम इफ बै तो मेभी कुछ चिक प्लस हमें पता है कि इनका बैटिंग का चांस अल्मोस्स गैरिंटीड है हमें लग रहा है कि स्री लंका के सारे प्लेश को बैटिंग यहां पर मिलनी चाहिए तो आइटिंग क्योंकि उनका एक्स्पीरेंस है प्लस वाइल इनका पेस इस ट्रैक को सूर कुछ तो नहीं करेगा बट मैं कहूंगा कि अगर यह एक्टी रंस देके भी आपको दो विकेट लेकर दे दें तो आपको फैंटेसी वाल्यू वह इसाब से बिल्कुल बन जाती है एंस आइटिंग सेवन टू एट टींग में इनने भी ट्राइक किया जाएगा दनंज डिस कर दो लिता बोलिंग फर्स बिल्कुल ट्राइ करूंगा दिल्शान मद्दुशंकार जैसे मैंने का इन बोट सिटुएशंस मैं इस थीक शाना मोर इन बोलिंग सेकिंड बट मैंस नहीं कहूंगा कि बोलिंग फर्स में बिल्कुल डूलाट एस काफी क्लास प्लेयर हैं तो इनका impact बन सकता है and same for Chameera बहुत ही experience player है first bowling में ज्यादा teams में रहेंगे second bowling में कम teams में रहेंगे तो यह रहा मेरा approach player to player कि मैं हर player पर किस तरीके का approach अब बात करते है captain vice captain की and kin scenarios में आप kin players को try कर सकते हो as captain and vice captain so I think just be boomerah मेरी खुद की साथ है team में directly captain vice captain बन जाएंगे irrespective की पहले bowling करते है second as class player है यह बट problem क्या है हमने देखा in few games की I think Afghanistan वाला game था है इन्होंने तीन या चार wicket लिए थे नौट रॉंग चार wicket लिए थे बट फिर भी रोहित ने उनको इतना overtake कर दिया at 150 runs की इनका कुछ काम बनाई नहीं नहीं है इस captain nor vice captain तो क्यूंकि यह छोटा ground है अफकोस रोहित आं विराट आपके लिए important captaincy vice captaincy choices बन जाएंगे चाहें इंडिया पहले बैटिंग करे या second obviously first second bat first batting में ज्यादा इस first batting में उनकी जो opportunity है वो unlimited potential वाली हो जाती है जस्परीद बुम्रा इन बोट situations अज मुझे लग रहा है कि श्री लंका के पूरे दस विकेट गिरने चाहिए मौमाज चमी specially if he's bowling first same for मौमाज शिराज वहनी बोलिंग first उसके लाबा दिल्शान मदुशंका इस डिफ्रेंशल चॉइस इन दोस टीम्स जहां पे आप रोहित और विराट पे रिस्क ले रहे हो वहां पे में भी एक दो टीम्स में आप इने captain wise captain try कर सकते हो in bowling second I will try कुल्दी प्यादव एन रविंदर जडेजा एस फिर हमें पता है कि spinners का impact ज्यादा हो सकते है अगर आपको वह storyline याद हो और पाकिस्तान वर्सेज इंडिया वर्सेज पाकिस्तान एश्या कप वाला गेम जा मैंने प्रिव्यू में आपको बताया था कि हो सकता है कि कुल्दी पाकि के पाकिस्तान middle order के wickets ले जाए आफर दे प्ले स्लोली अगेंस पेस और वही वाव इफ्तिकार वाले dismissal मुझे बहुत रिया आदा है कुल्दीप ने जा आउट किया था तो कुल्दीप के साथ यह scenario बिलकुल activate हो सकता है especially when bowling second bowling first में भी अच्छी choice है ज्यादा aggressively डालते है in comparison to जडेजा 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 when he is bowling second also becomes a great captaincy choice शुब्मन गिल इन बोट scenarios एज यह थोड़ा आराम से खेलेंगे in comparison to रोहिद तो आपके लिए fantasy value वहां पे better हो जाती है लोके ज्राहूल when he is batting first and बाकी जो आप extreme teams बना रहे हो जहां पर आप दिल्शान मदुशंका या रजीता को वी-सी ट्राइक कर रहे हो जहां पर आपको लग रहा है कि इंडियन team का collapse होगा तो वहां एक दो टीम को गेल आनायर को गेल आनायर बोलना आयर और सूर्य कुमार को captain vice captain सिर्फ एक टीम में ट्राइक करना तो यह रहे मेरा आज का preview and I think GL में इतने scenarios आपके लिए काफी है वही चीज important है कि GL में आप एक story बना अपने मन में कि आपको क्या लग रहा है इस game में क्या होगा किस तरीके से game जाएगा मैंने आपको जो चीज़े बताई कि second bowling में यह important first batting में यह important अब उन बारो इन चीज़ों के बारे में आप ठोड़ा deeply सोचो and वही से आप से जील ट्राइ करो कि last जो मैंने जील जीता अभी दो दिन पहले यही basis पे मैंने जीता तो I think important है कि आप एक story बना अपने मन में and वही साब से इस game को attempt करो बागी small leagues में तो यह game जो होगा जो मैंने आपको पहली team दिखाई सब की वैसी team होगी कुछ खास फरक नहीं होगा उसके लावा आपकी कोई भी सवाल हो तो बता दीजेगा मुझे in the comment section and hopefully जल्दी मिलेंगे एक और preview के लिए remember to hit the like button and thank you so much for tuning in